munger university द्वारा पार्ट थ्री सत्र उन्नीस से बाईस का जो ये Provisional Marksheet है वो यहाँ पे दिया जा रहा है। यदि आप लोगों ने अभी तक नहीं लिए हैं तो आज की इस वीडियो में पूरी जानकारी दी जाएगी कि किस प्रकार से आपसे को Provisional Marksheet मिलेगा और कौन-कौन इस Provisional Marksheet को ले सकते हैं और किस प्रकार का आपसे को जो भी मार्क्स है इसमें दिए जा रहे हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपसे को कंप्लीट जानकारी मिल पाए। तो जो भी स्टूडेंट munger university का पार्ट थ्री सत्र उन्नीस से बाईस है, जिसका भी यहाँ पे ग्रेजुएशन कंप्लीट हो चुका है, वो यहाँ पे अपना जो भी मार्कशीट है वो यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं। तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि वो पर जो भी मार्कशीट है वो मार्कशीट लेकर के बीएड का जो भी फॉर्म है वो फिलअप करने के लिए यहाँ पे इंतजार कर रहे हैं, लेकिन उनका अभी मार्कशीट नहीं होने के कारण वो बीएड का जो भी फॉर्म है वो फिल नहीं कर पा रहे हैं। तो वैसे स्टूडेंट को बता दें कि यदि आप लोग बीएड में एडमिशन के लिए फॉर्म फिल करना चाहते हैं और अभी तक आपसे जो भी ग्रेजुएशन का मार्कशीट नहीं आया हुआ है आपके पास, तो आपसे बता दें कि आप सभी लोग Provisional Marksheet ले सकते हैं। जैसा कि आप सभी लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये Provisional Marksheet है, इससे आप सभी लोग अपना जो भी बीएड का फॉर्म है वो आप लोग फिल कर पाएंगे। और आप सबको बता दें कि आप सबका जो भी ओरिजिनल मार्कशीट है वो आने में अभी देरी होगी, तो एक से दो मंथ आप सबको लग जाएंगे। तो इसको लेकर के यदि आप लोग यहाँ पे बीएड का फॉर्म भरना चाहते हैं तो आप सभी लोग इस मार्कशीट को लेकर के अपना फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। ये देख सकते हैं बहुत सारे स्टूडेंटों ने अभी यहाँ पे ला लिए हैं, बहुत सारे स्टूडेंट ने लाया जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं Provisional Marksheet है जो कि उन्नीस से बाईस वाले सेशन के लिए है। इसमें आप सबको सारे डिटेल यहाँ पे दिखाई दे रही होगी। तो ये किस प्रकार का है, तो इसका जो भी यहाँ पे डाटा है वो पहले से ही तैयार करके रखा गया है यहाँ पे munger university द्वारा। इसमें सिर्फ आप सभी की जानकारी है वो फिल करनी होती है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि कैंडिडेट का नाम यहाँ पे लिखा गया है, उसके बाद फादर्स नेम यहाँ पे लिखा गया है, रोल नंबर और जो भी कॉलेज है उसका यहाँ पे नाम लिखा गया है। यानी कि जो भी आप सभी का टी आर कॉपी है, टी आर कॉपी के द्वारा ये बनाया गया है कितना आप सभी लोगों ने मार्क्स ऑब्टेनेटेड किए हैं, कितना मार्क्स आप सभी का आया है सब्जेक्ट वाइज और टोटल आप सभी का कितना है वो सारे यहाँ पे लिख दिए गए हैं। तो इसको लेकर के आप सभी लोग बीएड का फॉर्म फिल कर सकते हैं। और आप सबको भी बताएंगे कि क्या आप लोग का जो भी यहाँ पे जो भी Provisional Marksheet लाने में आप सबको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता हो रही है और किस प्रकार से आप सबको दिया जा रहा है वो भी बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आप लोग का यहाँ पे बता दें कि इनमें टोटल जो भी मार्क्स आए हुए हैं नौ सौ उनतीस आए हुए हैं, जो कि ऑनर्स पेपर का आठ सौ का एग्जाम होता है, जिनमें कि चार सौ छियानवे इस स्टूडेंटों ने प्राप्त किया है। टोटल मिलाकर के जो इनका परसेंटेज हो रहा है ऑनर्स पेपर के हिसाब से सिक्सटी टू परसेंट हो रहा है। वहीं यहाँ पे जो भी टोटल मिलाकर के हो रहा है यहाँ पे, तो यहाँ पे देख सकते हैं sixty one point nine three three. उसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट क्लास से पास आउट हुए हैं स्टूडेंट। और यहाँ पे देख सकते हैं कि जो भी इशू किया गया है उस डेट का यहाँ पे डेट मेंशन किया गया है और जो भी आप लोग के कॉलेज के प्रोफेसर हैं उनका यहाँ पे सिग्नेचर भी दिया गया है। तो आप सभी लोग जाकर के अपने कॉलेज से ले सकते हैं। वैसे स्टूडेंट जो यहाँ पे बीएड का फॉर्म फिल करने के लिए यहाँ पे करना चाह रहे हैं तो वही स्टूडेंट यहाँ पे जो भी इस फॉर्म को यानी कि इस Provisional Marksheet को लेंगे। अदरवाइज यदि आप लोग बीएड में एडमिशन के लिए यहाँ पे फॉर्म अप्लाई नहीं कर रहे तो आप सभी लोग ना ही लें तो ही आप लोग को बेहतर होगा, ओरिजिनल मार्कशीट ही आप सभी लोग लें। चलिए मैं आप सबको दिखाता हूँ कि इनमें लेकर लेने के लिए आप लोग को क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर के जाना है और किस प्रकार से आप सबका Provisional Marksheet है वो दिया जाएगा। Provisional Marksheet को लेने के लिए आप सबको सबसे पहले क्या लेकर के जाना है, तो आप सबको एक एप्लीकेशन देना है Provisional Marksheet को लेकर के। ये कॉलेज में जाकर के आवेदन देना है और वहाँ पे आप सबको जो भी यहाँ पे एप्लीकेशन है उसको फॉरवर्डिंग कराना है, यानी कि वेरीफाई करवा लेनी है कॉलेज में, आपसे को प्रिंसिपल से सिग्नेचर मोहर करवा लेनी है। देन उसके बाद आपसे को पार्ट थ्री का जो भी एडमिट कार्ड है वो यहाँ पे उसका फोटोकॉपी लेके जाना है। उसके बाद टी आर का जो भी रिजल्ट है उनका फोटोकॉपी, ये सारे आपसे को डॉक्यूमेंट्स लेकर के यूनिवर्सिटी विजिट करना है। वहाँ से आपसे का जो Provisional Marksheet है वो दे दिया जाएगा। यदि आप लोग बी एड में एडमिशन लेना चाह रहे हैं तो आप सभी लोग इसको लेकर के फॉर्म को फिल कर सकते हैं और आपसे का जो ओरिजिनल मार्कशीट है वो एक से दो मंथ के बाद दे दिया जाएगा। I hope कि मेरे द्वारा बताई जानकारी आप सभी लोग समझ पाएंगे। यदि आप लोगों का किसी प्रकार का क्वेरी रह गया है तो नीचे कमेंट्स करके पूछ सकते हैं। अधिक जानकारी है तो हमारे Teligram ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका कि लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है।